क्या आपका भी नेट हो जाता है बहुत जल्दी ख़त्म। तो यार मेरे भाई वीडियो बहुत सही चालू करके रखे हो, क्योंकि यार ये वीडियो बहुत ही बेहतरीन होने वाली है भाई। आज की वीडियो में जो ट्रिक बताने वाला हूँ उससे अगर आपके पास रेडमी का कोई भी मोबाइल है, ठीक है ठीक है, रेडमी वन से लेके जो है तो रेडमी नाइन तक अगर आपके पास उसका कोई भी मोबाइल है, मैं जानता हूँ कि सबका नेट बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है, चाहे आपने जो सिम लगा के रखी हो। तो यार कुछ ऐसी सेटिंग्स बताने वाला हूँ, तो सेटिंग को पूरा देखना, वीडियो बहुत ही प्यारी होने वाली है। इससे क्या होगा कि आपका नेट पूरे दिन में भर में भी ख़त्म नहीं होगा, चाहे आप लोग जितना भी इसको चला लो, ठीक है भाई। तो यार बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, ठीक है। तो यार वीडियो को करते हैं, उससे पहले देखो काम क्या करना है। अगर आपके फ़ोन में एम आई स्टोर या सर्विस के मतलब एम आई के जितने भी ऐप्स हैं, जैसे एम आई वीडियो वगैरह आप मेरी स्क्रीन में देख सकते हो, आप लोग को क्या करना है, सिंपली से इनमें एक बार जो तो टाइट प्रेस करना है, ठीक है। इस तरह यहाँ पर एक ऐप इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन आएगा, उस पर जाना है और यहाँ पर एक ऑप्शन आप लोग देख सकते हो नीचे है रेस्ट्रिक्ट डेटा यूजेस का, ठीक है। ध्यान से देख लो, मैं यहाँ पर निशान लगा दे रहा हूँ रेस्ट्रिक्ट डेटा यूजेस का। आप लोग सिंपली से इस पर टैप करो और यहाँ पर मोबाइल डेटा वाले ऑप्शन को ओके करके बंद कर दो, ठीक है। तो यार देखो मैंने यहाँ पर बंद कर दिया। इससे क्या होगा कि आपका ये जो फालतू का इंटरनेट बर्बाद नहीं होगा, ठीक है। मतलब जो बैकग्राउंड में चलता है डेटा वगैरह ये लेता है अपने अपडेट होने के लिए, ये सब नहीं इस्तेमाल होगा और आपका नेट बचेगा। उसके अलावा ठीक है, आप लोगों को ध्यान देना है सारे एम आई स्टोर वगैरह, मतलब जितने भी एम आई के एप्लीकेशंस हैं सबको आप लोगों को सिंपली से इसी तरह वाला काम कर देना है, ठीक है, रेस्ट्रिक्ट कर देना है। यहाँ पर एक एम आई वीडियो भी करके है, देख सकते हो, मैं उसको भी करूँगा। यहाँ पर ऐप इन्फॉर्मेशन में जाऊँगा और यहाँ पर रेस्ट्रिक्ट डेटा यूजेज में जाके मोबाइल डेटा को सिंपली से बंद कर दूँगा। उसके बाद गाइस जो दूसरी सेटिंग है ना, वो बहुत ही अच्छी सेटिंग है। इसके लिए आप लोगों को सिंपली से सेटिंग्स के ऑप्शन में जाना है, ठीक है। जाने के बाद सिंपली से आपको यहाँ पर सर्च करना है अबाउट फ़ोन, ठीक है। अबाउट फ़ोन देख सकते हो मेरे यहाँ पर सबसे पहले ही दिखाई पड़ रहा है। आप लोग टैप करना है सिंपली से इस तरह से। यहाँ पर एक ऑप्शन रहता है सिस्टम अपडेट का, ठीक है। सिंपली से आप लोगों को उसी सिस्टम अपडेट वाले ऑप्शन पे चले जाना है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आपके मोबाइल में कुछ अपडेट वगैरह करके ऑप्शन आएगा। तो अगर आपको क्या करना है ना, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ऊपर ये थ्री डॉट करके ऑप्शन दिख रहा है, आप लोगों को सिंपली से उस पर चले जाना है। मैं यहाँ पर देख सकते हो निशान भी लगा दे रहा हूँ आप लोगों के लिए सिंपली से, ठीक है। तो आप लोगों को इस पर चले जाना है। इस पर जाने के बाद आपको एक यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा, देख सकते हो टैप करने पर अपडेट सेटिंग्स, आप लोग सिंपली से इस पर टैप करिए, ठीक है। और टैप करके ओपन करेंगे तो आपको देख सकते हो यहाँ पर एक ऑप्शन है डाउनलोड यूजिंग मोबाइल डेटा, यानी कि आपके फ़ोन में अगर कोई अपडेट आता है ना अगर रेडमी की तरफ से, तो यार जो है तो आपका पूरा डेटा ख़त्म हो जाएगा, लेकिन तब भी आपका मोबाइल अपडेट नहीं होगा। डेली की डेली ऐसा काम होता ही रहता है मुझे तो लगता है, ठीक है। तो यार आप लोग क्या करना है, यहाँ पर एक डाउनलोड यूजिंग मोबाइल डेटा वाला ऑप्शन है, इसको आप लोगों को सिंपली से डिसेबल कर देना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल आपके मोबाइल डेटा से ऑटोमेटिकली अपडेट नहीं होगा। इसके लिए आपको परमिशन लेनी पड़ेगी आपके मोबाइल को, ठीक है। तो आप लोग सिंपली से इसको मैनुअल तरीके से कर लीजिए, यानी कि आपका जब भी मन हो तो आप लोग जब आपके पास नोटिफिकेशन आए तो आप लोग सिंपली से इस ऐप को ओपन करिए और यहाँ से डाउनलोड अपडेट कर लीजिए, ठीक है। ये सबसे आसान तरीका है, इससे आपका जो है तो नेट डेली के डेली बचा करेगा। इसके बाद जो तीसरी सेटिंग है उसके लिए आप लोग को डेटा यूसेज करके सर्च कर लेना है, ठीक है। उस पर चले जाना और आप लोग सिस्टम ऐप्स वाले ऑप्शन में देख सकते हो, यहाँ पर एक ऐप्स है सिस्टम ऐप्स, उस पर चले जाना है। उसके बाद आप लोग देख सकते हो आपका कौन सा ऐप कितना जो है तो डेटा इस्तेमाल कर रहा है। तो यहाँ पर मेरा यूट्यूब जो है तो बहुत ज़्यादा डेटा इस्तेमाल कर रहा है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर अगर आपका बैकग्राउंड डेटा करके एक ऑप्शन रहता है, है ना, तो आपको उसको डिसेबल कर लेना है सिंपली से गाइस, ठीक है।
इससे क्या होगा ना कि आपका जो यूट्यूब है वो अगर बंद रहता है ना तो बैकग्राउंड में फालतू का डेटा नहीं कंजर्व करेगा, यानी कि फालतू का डेटा आपका नहीं ख़त्म होगा। इससे आपका बहुत सारा इंटरनेट बचता है और ये सबसे ज़्यादा बड़ी वजह होती है कि आपका जो इंटरनेट है बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है। तो आपको इसी तरह से सारे ऐप जिनका आप लोग ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करते हो उनको ओपन करना है और सिंपली से उसका जो बैकग्राउंड डेटा है उसको इस तरह से डिसेबल कर देना है, ठीक है। यार ये बहुत ही प्यारी ट्रिक थी, तो उम्मीद करता हूँ, आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई हो। अगर आपकी वीडियो थोड़ी बहुत भी काम की हो ना तो आप लोग वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।